Turkey के राष्ट्रपति रेसेप Tayyip Erdogan Israel के सख्त खिलाफ हैं। कई बार खुले तौर पर वो इसराइल की आलोचना कर चुके हैं। हाल ही में एर्दोगन ने इसराइल के खिलाफ और गाजा के समर्थन में इस्लामिक देशों को एकजुट होने को कहा। इसके साथ ही Turkey के निर्माता Mustafa Kemal pasha के बारे में ऐसी बात बोली जिससे सब हैरान हैं। दरअसल नए नियुक्त लेफ्टिनेंटों के एक समूह ने अपनी तलवारें खींची और नारा लगाया, हम Mustafa Kemal के सैनिक हैं। बता दें कि ये नारा आधुनिक Turkey के धर्मनिरपेक्ष संस्थापक Mustafa Kemal के संदर्भ में था। इसके बाद Turkey के विभिन्न हलकों में चिंता पैदा हो गई। इसी पर एर्दोगन सेना के जवानों पर भड़क गए। एर्दोगन ने सवाल पूछते हुए कहा कि ये तलवारें किसके खिलाफ खींची जा रही हैं। एर्दोगन ने इस बात पर जोर दिया कि Turkey सशस्त्र बलों को राजनीतिक शोषण का शिकार नहीं बनाया जाएगा। उन्होंने आगे कहा, हमें अपनी वीर सेना पर गर्व है और हम इसे कमतर नहीं आंकने देंगे। अब सवाल ये है कि क्या एर्दोगन को पाशा से नफरत है? वो उन सैनिकों से क्यों खफा हो गए जिन्होंने एर्दोगन का नाम लिया और तलवार निकाली? इसके पीछे एक बड़ी वजह है। दरअसल एर्दोगन के शासन में Turkey अधिक स्पष्ट रूप से धार्मिक हो गया था तथा उसने मूल केमालिस्ट गणराज्य की कुछ धर्मनिरपेक्ष परंपराओं को त्याग दिया है। Turkey की सेना ने पारंपरिक रूप से खुद को धर्मनिरपेक्षता की गारंटी देने वाला माना है, जिसके परिणाम स्वरूप कई तख्ता पलट हुए हैं। इसने उन्नीस सौ साठ और उन्नीस सौ अस्सी के बीच तीन बार सत्ता पर कब्जा किया और उन्नीस सौ सत्तानवे में एक रूढ़िवादी सरकार को गिरा दिया। हालांकि दो हज़ार सोलह में एर्दोगन और उनके धार्मिक रूढ़िवादी प्रशासन को उखाड़ फेंकने की कोशिश को नाकाम कर दिया गया और हजारों लोगों को सशस्त्र बलों और न्यायपालिका और अन्य सार्वजनिक संस्थानों से निकाल दिया गया। इसी कारण से एर्दोगन पाशा से नफरत करते हैं। Turkey में इस नए हलचल से कुछ सरकार समर्थक लोगों ने आर्मी Graduation सेरेमनी की कार्रवाइयों की कड़ी आलोचना की। उनका सुझाव था कि एर्दोगन की सरकार के लिए एक चुनौती हो सकती है। हालांकि कई लोगों ने ऑनलाइन इसकी तारीफ करते हुए कहा कि ये ये इस बात का संकेत है कि सत्तारूढ़ पार्टी चाहे जो भी हो, Turkey की सेना धर्मनिरपेक्ष बनी रहेगी। एर्दोगन के सहयोगी और नेशनलिस्ट मूवमेंट पार्टी के प्रमुख Devlet Bahceli ने बाद में जांच की मांग भी की है। बहरहाल इस खबर पर आपका क्या कुछ कहना है हमें कमेंट करके जरूर बताएं। बाकी देश और विदेश की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप बने रहें टीवी नाइन डिजिटल के साथ।